नमस्कार दोस्तों, Job Alert चैनल पर आप सभी का स्वागत है। सबसे पहले अगर आप इस चैनल पर नए हो तो कृपया करके चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करके ऑल नोटिफिकेशन जरूर ऑन कर लीजिए। अगर आप इस चैनल पर पहले से जुड़े हुए हो तो ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो शेयर जरूर कीजिएगा, क्योंकि वीडियो शेयर करने से हो सकता है किसी को बहुत बड़ी अपडेट मिल जाए, जो कि आपके साथ बहुत बड़ी अपडेट लेके आए हैं आपके लिए। कौन सी अपडेट है आपके साथ शेयर करने जा रहे हैं, कोई भी कैंडिडेट वीडियो स्किप ना करे। जो कि FSSAI यानी कि food safety and standard authority of India, ठीक है, इनकी तरफ से बहुत बड़ी अपडेट है। क्या अपडेट है आपके साथ शेयर कर रहे हैं, कोई भी कैंडिडेट वीडियो स्किप ना करे। कौन सी पोस्ट के रिगार्डिंग बात कर रहे हैं जी, ये देख सकते हो इसमें <clears throat> food safety and standards authority of India FSSAI की तरफ से, जो कि असिस्टेंट मैनेजर और पर्सनल असिस्टेंट की और बाकी अदर पोस्टें खुली हुई थी, जिनमें से पोस्ट चार का बहुत बड़ी अपडेट आई हुई है, वो आपके साथ शेयर कर रहे हैं। एडवर्टाइज नंबर एक दो तीन चार के, जो कि <clears throat> आपके 28 से लेकर 31 मार्च, 28 से 31 मार्च के बीच में एग्जाम हुए थे और 29 दिसंबर को आपको एडमिट कार्ड भी मैंने इस चैनल पर वीडियो आपके साथ शेयर की थी जब एडमिट कार्ड इशू हुए थे। और ये जब नोटिफिकेशन आउट हुआ था, जब अप्लाई होने फॉर्म स्टार्ट हुए थे और जब एडमिट कार्ड आए, सारी की सारी डिटेल्स आपके साथ टाइम टू टाइम शेयर की है, ठीक है। और आप इसमें डिटेल जानने के लिए देख सकते हो, इसमें टोटल में 255 पोस्टें हैं। कितनी है जी, 255 पोस्टें हैं। उसके बाद नेक्स्ट बात करें तो इसमें क्या अपडेट है, दो अपडेट्स आई हुई हैं। एक तो आंसर की अलाउ हो चुकी है और एक आंसर की के बाद रिगार्डिंग नोटिस आउट हो चुका है, जो कि आपका 28 से 31 मार्च के बीच में रिजल्ट आया था, ठीक है। 28 से 31 मार्च के बीच में आपका एग्जाम हुआ था। पहले नोटिस के बारे में इंफॉर्मेशन जान लेते हैं, जो कि ये डिटेल है जी, release the question and answer keys of the CBT यानी कि कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट कंडक्टेड 28 से तीन, अट्ठाईस मार्च से लेकर 31 मार्च को, जो कि एडवर्टाइज नंबर चार का एग्जाम हुआ था 28 से 31 मार्च के बीच में। उसके रिगार्डिंग जो कि ऑनलाइन ऑब्जेक्शन पोर्टल ओपन कर दिया गया है, सात मार्च तक, अप्रैल तक ये ऑब्जेक्शन पोर्टल एक्टिव रहेगा। सात मार्च तक ऑब्जेक्शन पोर्टल एक्टिव रहेगा, यानी कि आज और कल का दिन है जी, ये आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट नोटिस है, ठीक है। और उसके बाद ये इंफॉर्मेशन जरूर ध्यान दीजिएगा, क्या है, in the case of query and objection in the respect of any query and its answer, it is to be submitted only through the online response link in the portal with the documentary evidence during the above period. सात अप्रैल तक अगर किसी को कोई क्वेरी है, कोई ऑब्जेक्शन लगाना चाहता है, तो पूरी की पूरे एविडेंस, यानी कि अगर मान लीजिए आपको लगता है भी मेरा आंसर सही है बट इन्होंने गलत कर रखा है, FSSAI ने गलत कर रखा है। तो आपको वो एक blank paper, white blank paper, A four paper photocopy वाली किसी भी शॉप से ले सकते हो। उस पर आपने पूरे का पूरा सोल्व करके आंसर को, और वो आपने जब आपको लिंक बताऊंगा उसी लिंक से ही आपने ऑब्जेक्शन राइज करना है, ठीक है जी। सात अप्रैल तक, कब तक? सात अप्रैल तक, क्योंकि उसके बाद मेरिट लिस्ट आउट हो जाएगी। The objection received with the re examine for its final fine finalization, ठीक है, फाइनल करने के लिए उस पर री एग्जाम एग्जाम किया जाएगा, मतलब दोबारा उसको जांचा जाएगा, ठीक है। रिस्पॉन्स एंड या फिर ऑब्जेक्शन या query related to the question और case received through received through the any other mode communication channel will not be accepted, ठीक है, कोई भी आपका एक्सेप्ट नहीं किया जाएगा। On non receipt of objection within the stipulated period, candidate will not have any right for any further future claim, legal claim in any court of law or and for re-evaluation at the later state of selection. यानी कि अगर आपने एविडेंस साथ में अप्लाई नहीं किया, मतलब जो आपने क्वेश्चन सॉल्व करना था वो क्वेश्चन सॉल्व नहीं किया, आपने वैसे ही ऑब्जेक्शन लगा दिया, तो वो ऑब्जेक्शन आपका डिक्लाइन कर दिया जाएगा, क्योंकि आपने कोई आंसर उसका सॉल्व करके नहीं सॉफ्ट कॉपी दी, कोई आपने अगर सॉफ्ट कॉपी नहीं साथ में चढ़ाई तो वो आपका कैंसिल आउट कर दिया जाएगा ऑब्जेक्शन, और आपके पैसे भी वेस्टेज में जाएंगे। और यहाँ पर क्लियर लिख रखा है, अगर आप उसमें क्लेम भी करते हो इन फ्यूचर, कोर्ट केस भी करोगे तो वो भी आपका कैंसिल आउट कर दिया जाएगा। यानी कि जिस कैंडिडेट ने अपना ऑब्जेक्शन लगाना है सात अप्रैल से पहले पहले, जो किसी भी क्वेश्चन पर आपका ऑब्जेक्शन हो तो वो एक ब्लैंक ए फोर पेपर लेकर, ए फोर साइज फोटोकॉपी वाला पेपर लेकर, पेज लेकर, उस पर अपना क्वेश्चन लिखकर आंसर सॉल्व कीजिएगा। वो आंसर सॉल्व करके वो आपने सॉफ्ट कॉपी पीडीएफ में लगा देनी है साथ में, ठीक ठीक है जी। और इसी के साथ आपके साथ और बात शेयर कर रहे हैं जो कि आप देख सकते हो, इसके साथ ऑब्जेक्शन कैसे लगाना है और रिजल्ट आप कैसे चेकआउट कर सकते हो। यहाँ पर अप्लाई एप्लीकेशन लॉगिन पर जब जैसे ही क्लिक करोगे <clears throat> तो कैंडिडेट लॉगिन का ऑप्शन मिल जाएगा, यूजर आईडी पासवर्ड, और यूजर आईडी और पासवर्ड जब आप फिलअप करोगे तो उसके साथ, ठीक है, यूजर आईडी फिलअप करोगे और पासवर्ड फिलअप करोगे तो ये कैप्चा आएगा, कैप्चा आपने एंटर करना है। कैप्चा एंटर करते ही लॉगिन का ऑप्शन आएगा। लॉगिन के बाद एक तो ऑप्शन आ जाएगा आपका आंसर की का। और एक ऑप्शन उसके जस्ट डाउन में आपको देखने को मिल जाएगा जी ऑब्जेक्शन का। ऑब्जेक्शन राइज करने से पहले मैं फिर यही बताना चाहता हूँ, पहले तो ए फोर साइज का ब्लैंक पेपर लीजिए, वाइट पेपर लेकर उस पर अपना पूरे का पूरा क्वेश्चन सोल्व करके उसको स्कैन करके, चाहे कैम स्कैनर से स्कैन कीजिए, चाहे किसी भी नेट कैफे वाली शॉप से आप स्कैन करवा कर उसको पीडीएफ में बनाना, पीडीएफ में बना सकते हो, जेपीजी जो भी फॉर्मेट मांगा है उसमें स्कैन करवा कर वो आपने सबमिट करना है। ऑनलाइन अप्लाई आपने वो साथ में अटैच कर कर वो सेंड करना है, तो ही आपकी क्वेरी पर, आपके ऑब्जेक्शन पर री एग्जाम किया जाएगा, यानी कि दोबारा जांच पड़ताल की जाएगी। अगर आप कोई प्रूफ नहीं देते तो आप कोई एविडेंस नहीं देते तो आपका जो ऑब्जेक्शन होगा कैंसिल आउट माना जाएगा, कोई भी उस पर आप कोर्ट केस भी दायर नहीं कर सकते। जस्ट सारे वर्क के लिए आपको पहले यूज़र आईडी और पासवर्ड चाहिए, ठीक है। वो अपना आपने जो लॉगिन करते वक्त आपके मेल आईडी फ़ोन पर आया वो लगाना है। और जब जितनी बार ये कैप्चा एंटर करोगे, कैप्चा जितनी बार रिफ्रेश करोगे उतनी बार कैप्चा चेंज होगा, कैप्चा का कोई मैटर नहीं होता, ठीक है जी, ये जरूर ध्यान दीजिएगा। जितनी बार रिफ्रेश करोगे उतनी बार कैप्चा चेंज होगा, ठीक है। उम्मीद करते हैं ये इन्फॉर्मेशन आपके लिए बहुत अच्छी रही है और इस इन्फॉर्मेशन को जल्द से जल्द ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, क्योंकि आपके शेयर से आ, हो सकता है किसी को बहुत बड़ी इन्फॉर्मेशन मिल जाए। सिर्फ और सिर्फ दो दिन है ऑब्जेक्शन राइज करने की, जल्द से जल्द शेयर कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को पब्लिक कीजिए ताकि और कैंडिडेट्स को भी इंफॉर्मेशन मिल सके। उम्मीद करते हैं ये इन्फॉर्मेशन आपके लिए बहुत अच्छी रही है। इसी तरह की और भी अपडेट पाने के लिए आप इस चैनल पर नए हो तो कृपा करके सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करके ऑल नोटिफिकेशन जरूर ऑन कर लीजिए। अगर आप इस चैनल पर पहले से जुड़े हुए तो ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो शेयर जरूर कीजिएगा। वीडियो शेयर करने के, वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन शुभ मंगलमय हो ऐसी हम कामना करते हैं। Thank you very much.